हेलो स्टूडेंट, आपका स्वागत है हमारे इस खूबसूरत से channel Satish Chauhan study point में। तो दोस्तों आज बात करेंगे कक्षा नौ गणित पार्ट दो बहुपद, इसमें प्रश्नावली दो दशमलव चार का हम लोग करा रहे हैं सोल्यूशन, ठीक है। तो आज हम लोग को पढ़ना है प्रश्नावली दो दशमलव चार में दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। इसके पिछले वीडियो में हमने प्रश्नावली दो दशमलव चार का इंट्रोडक्शन भी बताया और उसमें क्वेश्चन एक को भी करवाया था, ठीक है। तो जिन बच्चों ने नहीं देखा है तो हमारे channel Satish Chauhan study point पर जाएँ और उस वीडियो को देख लें, ठीक है। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, क्योंकि आप हमसे क्या हो जाए कनेक्ट, अगर कनेक्ट हो जाएंगे आप एक बार हमसे तो आपको हमारी जो वीडियो डेली हम भेजते हैं वो आपको रोज़ मिलने लगेगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के क्वेश्चन नंबर दूसरा से, ठीक है। प्रश्नावली दो दशमलव चौथा का, प्रश्नावली दो दशमलव चार का हमने पहला क्वेश्चन करवा दिया है। तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर दो, ठीक है। तो दो क्वेश्चन जो दूसरा है क्या कहता है उसको समझते हैं, ठीक है। तो चलिए कह रहा है गुणनखंड प्रमेय लागू करके, गुणनखंड प्रमेय लागू करके बताइए कि निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में, प्रत्येक स्थिति में जी एक्स, कौन, ध्यान से इस बात को समझिएगा कि प्रत्येक स्थिति में जी एक्स पी एक्स का एक गुणनखंड है या नहीं है। मतलब कि जो जी एक्स मतलब जी एक्स मतलब हाई, जो यह जी एक्स है वह इस पी एक्स का गुणनखंड है कि नहीं है, मतलब जो यह वाला है इसका गुणनखंड है कि नहीं। तो अगर आपको गुणनखंड के बारे में थोड़ा बहुत कम जानकारी है तो इसकी जो पिछली वीडियो है हमारे चैनल पे जाकर देखेंगे, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं इतना बता दूंगा कि आपको यहाँ पर भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हमें यह चेक करना है दूसरे क्वेश्चन में, दूसरा का हम यहाँ पर पहला करवा रहे हैं, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन में हमें चेक करना है कि जो जी एक्स है, जो हाई जी एक्स है, इस पी एक्स का गुणनखंड है कि नहीं, ठीक। तो इसका मतलब हम क्या करेंगे, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो मैं आपको बता दूं कि हम क्या करेंगे, जो जी एक्स मतलब जिसका गुणन, जो गुणनखंड है, जिसको पता करना है कि यह गुणनखंड है कि नहीं, उसका क्या करना है। तो हमें क्या सिद्ध करना है कि जो जी एक्स है इस पी एक्स का गुणनखंड है कि नहीं। तो क्या करेंगे हम, इस जी एक्स के बराबर हम जीरो दिखा देंगे, यानी कि इस यक्स प्लस एक के बराबर क्या दिखा देंगे, जीरो। अरे यार हम जी एक्स के जगह अगर जी एक्स बराबर क्या दिखा दिए, जीरो, जी एक्स बराबर क्या दिखा दिए, जीरो, और जी एक्स का मान कितना है, एक्स प्लस एक।
जी एक्स का मान कितना है? एक्स प्लस एक, यानी हमने एक्स प्लस एक के बराबर क्या दिखा दिया? ज़ीरो। अब बताओ प्लस एक उधर जाएगा तो क्या होगा? माइनस एक हो जाएगा। या यूँ कह लें कि हमने एक्स प्लस एक का क्या निकाल लिया? शून्य निकाल लिया। शून्य निकालना सिखाए थे कि शून्य निकालने के लिए क्या करेंगे, जिसका निकालना होता है उसके बराबर ज़ीरो दिखा दीजिए, फिर वहां से आप निकाल लीजिए। तो एक्स बराबर कितना आया? माइनस एक। एक्स बराबर कितना आया? माइनस एक, यानी जो एक्स का मान आया है इस पी एक्स में उठा के रख देंगे, जो एक्स का मान आया है उस पी एक्स में रख देंगे, यानी एक्स का मान कितना है? माइनस एक, तो यहाँ से एक्स की जगह क्या हो जाएगा? पी माइनस वन, यानी पी माइनस वन की वैल्यू निकालेंगे। तो अगर पी माइनस वन ज़ीरो आ गया, यानी हाई पी एक्स क्या हो गया? पूरा ज़ीरो आ गया, यानी हाई टर्म ज़ीरो हो गया तो गुणनखंड होगा, अगर नहीं होगा ज़ीरो तो गुणनखंड नहीं होगा। यानी कि यहाँ से x प्लस एक से x का मान निकालने के बाद इसमें रखने पर अगर यह पूरा ज़ीरो हो गया तो यह गुणनखंड, यह क्या रखने पर, इसको रखने पर ज़ीरो हो गया है ना, तो अगर ज़ीरो हो गया तो गुणनखंड होगा, अगर नहीं ज़ीरो हुआ तो गुणनखंड नहीं होगा। ठीक, तो रखिए कितना रखना है एक्स के जगह भैया? माइनस एक, तो दो गुणे यक्स के जगह रखना है माइनस एक और उसके पावर तीन प्लस यक्स के जगह रखना है माइनस एक और उसके पावर दो, माइनस दो यक्स के जगह रखना है माइनस एक और यहाँ पर है माइनस एक। ठीक, हम निकाल रहे हैं पी माइनस वन और यह जीरो आना चाहिए तभी होगा गुणनखंड। दो गुणे, अगर माइनस एक के पावर तीन है तो मैं बार बार बता चुका हूँ कि अगर माइनस एक के पावर तीन है तो माइनस एक ही आता है, क्या आता है? माइनस एक ही आता है। प्लस माइनस एक के पावर अगर दो है तो प्लस एक आ जाता है, क्या आ जाता है? प्लस एक। अब सुनिए, दो का गुणा एक में होगा, दो एक करने दो, लेकिन माइनस और माइनस क्या हो जाएगा? प्लस, तो दो एक करने दो, यहाँ से बचा माइनस एक। ठीक, यहाँ से निकालिए आप, दो का गुणा एक में होगा तो माइनस है ना, और यहाँ पर प्लस है तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा? माइनस, तो माइनस दो हो जाएगा। यहाँ से प्लस एक, यहाँ से प्लस दो, यहाँ से माइनस एक, तो प्लस दो से माइनस दो कट गया, प्लस एक से माइनस एक कट गया, और p माइनस वन की वैल्यू क्या आ गई? जीरो, यानी x की वैल्यू माइनस एक इसमें रखने पे ये पूरा क्या आ गया? जीरो, यानी यहाँ से x की वैल्यू उठा के रखने पे पूरा जीरो हो गया, और जब जीरो हो जाएगा तो वह गुणनखंड होगा, जीरो हो जाएगा तो गुणनखंड होगा। यानी हम कह सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि जी एक्स यार, यानी कि एक्स प्लस एक, जी एक्स का मतलब एक्स प्लस एक, वह पी एक्स, यानी ऐसे लिख लो कि जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है।
जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है। क्यों है? क्योंकि इसको रखने पे क्या हो गया है, जीरो हो गया। ठीक, आराम से पहले क्वेश्चन को उतारिए, बड़े प्यार से समझिए। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन करते हैं। दूसरा का दूसरा क्वेश्चन, पी एक्स इतना दे रखा है, जी एक्स हमें इतना दे रखा है, तो वही सवाल है कि बताना है कि भैया जी एक्स पी एक्स का एक गुणनखंड है कि नहीं है। तो कैसे बताएंगे, कैसे बताएंगे? हम चुपचाप क्या कर देंगे कि x प्लस दो के बराबर क्या दिखा देंगे, जीरो, और यहाँ से x का मान निकालेंगे कितना आएगा बताइए, प्लस दो उधर गया तो क्या आ गया, माइनस दो, यानी यहाँ से x का मान आया हमारा, यहाँ से x का मान आया माइनस दो। ठीक, अब x का मान जो आया है उसको इसमें उठा के क्या कर देंगे, रख देंगे, यानी कि x का मान कितना है, माइनस दो, तो यानी कि यहाँ से किसका मान निकालेंगे, p माइनस दो का। P माइनस दो क्या आना चाहिए, जीरो, यानी क्या आना चाहिए, जीरो। जीरो आ गया तो गुणनखंड है, नहीं आएगा तो नहीं है। देखते हैं भैया, लेट मी चेक। x का मान कितना रखना है, माइनस दो, माइनस दो के पावर कितना, तीन, प्लस तीन गुणे x के जगह कितना, माइनस दो के पावर दो प्लस तीन गुणे x के जगह कितना भैया, माइनस दो प्लस एक। एकदम बढ़िया से पढ़िए, p माइनस दो बराबर, अब सुनिए, माइनस दो के पावर तीन का मतलब क्या है, माइनस दो के पावर तीन का मतलब है कि बड़े प्यार से आप माइनस दो का तीन बार गुणा कर दीजिए, कितना आएगा, दो दूनी के चार दूनी के आठ, और तीन बार माइनस है तो अगर तीन बार विषम संख्या के पावर अगर माइनस होता है, सॉरी अगर माइनस है और उसके पावर विषम संख्या है तो माइनस ही देता है, क्यों, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और हाई माइनस माइनस देगा, यानी कितना आएगा आठ और भी माइनस का, ठीक, प्लस तीन गुणे माइनस दो के पावर दो है तो दो दूनी कितना हो जाएगा चार, और माइनस का गुणा दो बार प्लस हो गया, ठीक, प्लस तीन का दो में होगा तो तीन दूनी के छः होगा, लेकिन हाई माइनस हुआ माइनस कर देगा ना, तो क्या हो जाएगा माइनस छः प्लस एक, ठीक। तो यहाँ से p माइनस टू बराबर माइनस आठ प्लस चार तीन यहाँ बारह माइनस छः प्लस एक, ठीक। अब सुनिएगा यहाँ से क्या होगा, देखिए ध्यान से देखिए, बारह और एक तेरह हो जाएगा, प्लस बारह और प्लस एक कितना हो गया तेरह, और माइनस आठ और माइनस छः क्या होगा चौदह हो गया ना, माइनस आठ और माइनस छः क्या होगा माइनस का चौदह। बताओ कितना है, माइनस एक आ गया ना, बताओ या जीरो हुआ नहीं ना, जीरो हुआ, जब जीरो नहीं हुआ तो गुणनखंड नहीं होगा, अगर जीरो हो जाता तो गुणनखंड होता। माइनस एक आ गया, इसका मतलब गुणनखंड नहीं है, इसका मतलब कि हाई एक्स प्लस दो इसका गुणनखंड नहीं है। क्यों? क्योंकि x प्लस दो से x का मान निकालने पे इसमें रखने पे जीरो नहीं हुआ है, ठीक है। तो आपको समझ में आएगा, उतारिए इसको।
सेम क्वेश्चन है, तीसरा भी है, दूसरा का तीसरा, कि हम पता करना है कि ये जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड नहीं है, तो क्या करेंगे भैया, सिंपली हम एक्स माइनस तीन के बराबर क्या दिखा देंगे, जीरो, क्योंकि इसी को तो चेक करना है, तो जिसको चेक करना होता है उसके बराबर जीरो दिखा देंगे सिंपली। ये माइनस तीन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस तीन, यानी तीन आ गया, यानी एक्स बराबर कितना रखना है इस बार, तीन रखना है, तो यानी एक्स के जगह कितना रखना है, तीन, यानी पी थ्री की वैल्यू निकालना है, और पी थ्री कितना आना चाहिए, जीरो, ठीक है। तो एक्स की जगह क्या रखेंगे, तीन, तो एक्स की जगह तीन और तीन के पावर तीन माइनस चार गुणे एक्स के जगह तीन और तीन के पावर कितना, दो प्लस एक्स के जगह तीन प्लस छः, तो पी थ्री बराबर तीन के पावर तीन का मतलब तीन का तीन बार गुणा, तीन का तीन बार गुणा, तो जब तीन का तीन बार गुणा होगा तीन थ्री के नौ थ्री सत्ताईस, कितना जाएगा सत्ताईस माइनस चार गुणे तीन का दो बार गुणा होगा तो कितना होगा नौ प्लस छः और तीन जुड़ जाएगा कितना हो जाएगा नौ, तो पी थ्री बराबर सत्ताईस माइनस नौ चौक को छत्तीस हाई प्लस नौ, ठीक है, नौ चौक को कितना हो जाएगा छत्तीस हाई प्लस नौ, यहाँ सत्ताईस, तो पी थ्री यहाँ से क्या आने वाला है आपका, ए तो देखिए हाई प्लस और हेवी प्लस ना तो जुड़ जाएंगे ना, तो सत्ताईस और नौ कितना होगा, मुझे लगता है सत्ताईस और नौ छत्तीस हो जाएगा, सत्ताईस और नौ कितना होगा छत्तीस प्लस का, और आई कितना है माइनस छत्तीस, तो प्लस से माइनस कट गया, क्या आ गया बताइए जीरो, यानी कि हमें x बराबर तीन रखने पे, यानी x बराबर तीन रखने पे यह पूरा क्या हो गया जीरो, अर्थात जो जी एक्स है पी एक्स का एक गुणनखंड है। क्यों है, क्योंकि उसको जो जी एक्स था वहां से एक्स का मान रखने पर इसमें यह क्या हो गया जीरो हो गया, तो अगर जीरो हो गया इसका मतलब गुणनखंड है, इसका मतलब गुणनखंड है, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक जो क्वेश्चन बताए हैं दूसरा के तीनों आपको समझ में आए होंगे। इसमें क्या करना था, आपको पता करना था कि जो जी एक्स है पी एक्स का गुणनखंड है कि नहीं है। तो आपको क्या करना है सिंपली कि जो जी एक्स दे रखा है उसके बराबर जीरो कर दीजिए, वहाँ से एक्स का मान निकाल लीजिए, जो एक्स का मान आया है उसको उठा के पी एक्स में रख दीजिए, उसको उठा के पी एक्स में रख दीजिए। अगर रखने पर पी एक्स का मान जीरो आ जा रहा है तब जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है, अगर नहीं जीरो आ रहा है तब जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड नहीं है। तो दोस्तों आपको वीडियो समझ में आई होगी, तो यहीं पर करते हैं वीडियो को समाप्त, ठीक है, क्योंकि वीडियो की लेंथ हो जा रही है बड़ी और आपको हो जा रही है दिक्कत, तो यहीं पर करते हैं वीडियो को समाप्त और दूसरी वीडियो में हम अगला क्वेश्चन कराएंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत ज़रूरी सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए बहुत ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, ताकि यह वीडियो सबके पास पहुंच सके, उन सभी विद्यार्थियों के पास पहुंच सके जो लॉकडाउन में पढ़ाई नहीं कर पा रहे, क्योंकि हमारा कहना है शिक्षा पर हर विद्यार्थी का हक है। जय हिंद, जय भारत।